जहिन मेरे पैरा दोस्तो जो भी वांट गए इस नई वीडियो में मैं आपका तहे दिल से स्वागत करता हूँ दोस्तो आज है 9 जुलाई और आज की साथ सबसे बड़ी भरतियों के फॉर्म लेके मैं आपके लिए इस वीडियो में हाज ही रहे हैं दोस्तो तो जानिये वीड चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो सबस्क्राइब कर लिजे बेल आकन भी प्रेश कर लिजे दोस्तो इसी तरह से गवर्मेंट से रेलेटेड जितनी वी जान काई होती है दोस्तो जोल्स immunity यूज ना से सारा का सारा अपडेट मैं आपको इसी चैनल पर देता हूं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन प्रेस कर लिजे दोस्तों ताकि सबसे पहले आप तक मेरा वीडियो पहुँच जाए तो दोस्तों चलिए वीडियो में आगे की और दोस्तों हम आगए हैं अपने स्क्रीन पर और आज की हमारी पहले वेकन्सी उत्रक्खंड सबोर्डिनेट सर्विस सेलेक्शन कमिशन बोर्ड की तरफ से निकल करा रहे दोस्तों ये सुपरवाइजर के लिए वेकन्सी है दोस्तों और ये चेतारिक को इसका पोस्ट अप्डेट किया गया है और 434 नंबर और पोस्ट के लिए इसकी वेकन्सी है दोस्तों ये आपका अलग-अलग नंबर्स अफ वेकन्सी है दोस्तों यहाँ पर इसके अप्लिकेशन फी की बात कर लेते हैं दोस्तों ये तीस तारिक से ही इसका अड़िटाजमेंट स्टार्ट हो चुका है लेकिन 6 तारिक से दोस्तों इसका फॉर्म फी भराना स्टार्ट हो गया है फॉर्म और आप 19 अगस्तक इस फॉर्म को असानी से भर सकते हैं दोस्तों वही आप इसके form fees को दोस्तो आप 21 अगस्त तक पे कर सकते हैं और December में accepted date है दोस्तो आपका return test का यहाँ पर monitoring assistant के लिए आपका age limit जो है 21 से 42 साल है और 8 post है qualification यहाँ पर अगर आपने plus 2 signs ही किया है तो आप इस form को भर सकते हैं lab assistant के लिए दोस्तो age limit 29 साल है total seat 7 seat है और आप intermediate है science से तो आप इस form को भर सकते हैं दोस्तो cooperative supervisor के लिए दोस्तो 18 से 42 साल आपका age limit है 2 seat है intermediate with science है तो आप इस form को भर सकते हैं उसी तरह से environmental supervisor के लिए भी same eligibility criteria है 291 post है दोस्तो और intermediate with science है तो आप भर सकते हैं दोस्तों lab assistant है दोस्तों lab assistant के लिए 18 से 22 साल और आपका 87 सीट है और plus two किये हुए हैं और अगर आपने lab assistant से related कोई भी subject लेकर pass किया हुआ है 12 तो आप form भर सकते हैं lab assistant के लिए दोस्तों यहाँ पर फिर से 21 से 22 साल 9 सीट है bachelor degree in bsc science किया है आपने अगर science से तो आप form को fill up कर सकते हैं photographer के लिए दोस्तों 21 से 42 साल age limit है दो सीट है इसके लिए और bachelor degree आपने science से science में physics किया है honors लेके तो आप इस form को भर सकते हैं scientific assistant के लिए दोस्तों पांच सीट है 21 से 42 साल इसका भी age limit है दोस्तों और आपने PG किया है किसी भी इसी से related तो आप form को fill up कर सकते हैं उसी तरह से फार्मा के लिए दोस्तों chemist के लिए यहां पर देख सकते हैं आप सब कर 21 से 42 साल है और यहां पर art seat है pharmacy के लिए दोस्तों यहां पर प्लस टू आपने डिप्लोमा किया है है विथ फार्मा से तो आप वःसकते हैं इस form को chemist के लिए दोस्तों एक seat है और यहां पर chemist 2 के लिए दोस्तों दोसी ठी दोस्तों यहां पर graduate assistant के लिए दोस्तों 21 साल आपका age limit है और दो साल आपका दो सीट है आपका और डिगरी विद मैथ फिजिक केमिस्टी आप किसी भी साइंटिफिक फिल्ड में किये हुए हैं तो आप इस फोम को बरसते हैं दोस्तो यह हमारी नेक्स्ट अगली वेकनसी दोस्तो पंजाब पुलिस सब इंस्पेक्टर रेक्वार्मेंट दोस्तो लगभ वा और पांस साथ थाथ नंबर साप की वेकनसी निकल करा रही है और यहे आपका साथ तारग겠습니다 के लिए है आपको यहाँ पर देख सकते हैं ESM के लिए यहाँ पर आपका एक सर्विसमेन हो या फिर पंजाब के हो दोस्तो आप तो यहाँ पर आपको 700 रुपए फी पे करना पड़ेगा SCST है अगर पंजाब के और EWS हैं तो आपको 900 रुपए पे करना पड़ेगा इस फॉर्म फी को आपको दोस्तो ओनलाइन पे करना पड़ेगा तो इसका एक्जाम डिट की बात कर लेते हैं तो 6 जुलाई से इसका फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुका है और आप 27 जुलाई तक इसके फॉर्म को भर सकते हैं 18-28 साल है आपका एज है दोस्तो तो आप इस फॉर्म को आसानी से भर सकते हैं और SI के लिए दोस्तो आप यहाँ पर बैचलर डिग्री हैं BA की होगा है ग्रेजियोशन पास है दोस्तो आप भर सकते हैं SI के लिए दोस्तो यहाँ पर Intelligence Officer के लिए आपने यहाँ पर कह रहा है कि B.Sc. या B.T. या B.E. होना चाहिए दोस्तो आइटी से रिलेटेड यानि की होना चाहिए कंप्यूटर से रिलेटेड कोई भी आपका ग्रेजियोशन डिग्री होना चाहिए दोस्तो यहाँ पर देख सकते हैं जैसे तो उसी तरीके से आप SI के लिए intelligence officer के लिए आप यहाँ पर अपलाई कर सकते हैं दोस्तो फीजिकल standard की बात कर रहा है तो आपका minimum height जो होना चाहिए male के लिए वो दोस्तो आपका 5 feet 7 inch होना चाहिए और female के लिए 5 feet 2 inch होना चाहिए intelligence इंस्ट यहाँ पर दोस्तो आपका सब इंस्पेक्टर डिस तरह से है उस तरह से यहाँ पर देखिए अलग-अलग पोस्त वाज़ दिया हुआ है दोस्तो यहाँ पर आपका district police के लिए दोस्तो आपका 87 total post है और armed police के लिए दोस्तो 97 post है और यहाँ intelligence के लिए दोस्तो 87 post है और सब से last में investigation के लिए दोस्तो यहाँ पर अच्छा खासा वेकेंसी देखना को मिल रहा है उसका 289 जो दोस्तो है वो वेकेंसी है नमबर सो अगला वेकेंसी की तरफ आते हैं दोस्तो और यह है हमारा पंजाब subordinate service selection board की तरफ से दोस्तो यह आपका जूनियर डाफ्ट मेंन के लिए वेकेंसी है लगभग छे दोस्तो चेसो उनसट पोस्ट के लिए वेकेंसी निकल खरा रही है आपका application fee की बात कर लेता है तो एक हजार रुप्रेस का application fee लगने वाला है OBC SCST और OBC जनरल के लिए एक हजार रुप्रेस के लिए आपका 250 रुप्रेस लगने वाला है एक सर्विसमें है आप तो आपको 200 रुप्र चार्ज लगेगा दोस्तो फीजिकल हैं तो 500 रुप्र चार्ज लगेगा और इस फॉर्म फी को आपको पोस्ट वन और पोस्ट टू के लिए candidate should be passed matriculation with the two-year national trade certificate दोस्तो national trade certificate आपने किया हुआ है draftman में तो आप इस phone को भर सकते हैं या फिर कह रहा है दोस्तों यहाँ पर आपने diploma किया है civil mechanical engineering से तो भी आप इस phone को भर सकते हैं और दोस्तों तीसरा post के candidate should be passed in three year diploma in architecture assistantship यहाँ पर architecture से आपने किया हुआ है तीन साल का diploma तो आप इस phone को फिल अप कर सकते हैं अलग-अलग पोस्ट वाइज यहाँ पर अलग-अलग total numbers of vacancy दिया हुआ है जूनियर draftman civil के लिए 585 पोस्ट है junior draftman mechanical के लिए दोस्तों 13 पोस्ट है और architecture के लिए यहाँ पर आपको 61 पोस्ट देखने को मिल जागा दोस्तों यह जो है अगली विकेंसी की तरफ हम आते हैं यह आ रहा है दोस्तों आपका पंजाब सबूर्ण service selection commission board की तरफ से निकल कर आ रहे है दोस्तों यह यह आपका है veterinary inspector के लिए दोस्तों है यह आपका 600 866 पोस्ट के लिए विकेंसी निकल करा रहे है दोस्तों आप इसके application fee के बात कर लेते हैं तो 1000 रुपया इसका भी चार्ज लगने वाला है general वालों के लिए और CST EWS candidate के लिए आपका 800 रुपया चार्ज है और एक servicemen हैं तो 200 रुपया चार्ज है physical handicap के लिए दोस्तों 500 रुपया इसका भी जो दोस्तों फोंफी है आवेजन ऑनलाइन ही भरना है दोस्तों इसको आठ जुलाई से दोस्तों इसका अवेदन स्टार्ट हो चुका है और 30 जुलाई तक इसका अवेदन चलेगा दोस्तों किया हुआ है और डिप्लोमा किया हुआ है वेटनरी से तो अब आगला वेकन्सी हमारा है दोस्तों आपका पटवारी की तरफ से वेकन्सी निकल करें यह भी आपका राजस्थान सब्वर्णिन अंड मिनिस्ट्रियल सर्विस सेलेक्शन ब़ूर्ड की तरफ से आपका है यह वेकंसी निकल करा रहे है, पाटवारी के लिए वेकंसी है, दोस्तों लगभग 5378 numbers of post है, दोस्तों बहुत अच्छी कासी वेकंसी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, इसका application fee जो है, जनरल और OBC क्रीमी लेर के लिए दोस्तों साड़े चार सूर रुपया है, और OBC, OBC, और Non क्रीमी लेर वालों के लिए साड़े 300 रुपया चार्ज है, सेस्टी कंडिडेट हैं, तो 500 रुपया चार्ज आपको लगएगा, ऑनलाइन इसको भी पे करना है, फी को दोस्तों, और हम इसके important dates की बात कर लेता है, तो 15 तारिक से आपका अवेदन जो है, स्टार्ट हो जाएगा, और 29 तारिक तक जो है दोस्तों, इसका वेदन चलेगा, आपको form भरने में का गलती हुआ है, तो edit करने के लिए आपको दोस्तों, तीस तारिक से पांस तारिक तक का आपको समय दिया जाएगा, पांच अगस्त तक दोस्तों, उसके बाद जो है, आपका इक्जाम वगेरा का भी date जो है दोस्तों, यहाँ पर आपको दिया हुआ है, प्रिवियस date है जो दोस्तों इस form को extend कर दिया गया था, अब यहाँ पर age limit की बात कर लेते हैं, तो 18 से 40 साल आपका age limit है, छूट जो है आपको age में इसके rule के according देखने को मिल जाएगा, दोस्तों, बेसलर डिग्री या फिर डिप्लोमा आपने computer science से किया हुआ है, तो आप इस form को आसानी से भर सकते हैं, पटवा दोस्तों, और यह सेलर का विकेंसी है, दोस्तों, अक्टूबर बैच के लिए यह विकेंसी आपका निकल कर आ रहे है, दोस्तों, इंडियन नेवी सेलर अक्टूबर बैच के लिए 2021 के लिए दोस्तों, यह विकेंसी आपका है, लगभाग 350 नंबर और पोस्ट है, आप तो इस लिमीट की बात कर रहा है, कांडिडेट कर रहा है कि 2001 से 2004 के बीच में डेट ओव बर्थ है, आपका तो भर सकते हैं, आपने अगर दोस्तो मैट्रोकलेशन किया हुआ है, तो आप आसानी से भर सकते हैं, इस फॉर्म को यानि कि सिर्फ आफ टेंथ पास है, तो आप इस आपका इंकम टेक्स डिपार्टमेंट के तरब से विकंसी निकल करा रही है, दोस्तो ये लगबग 15 पोस्ट के लिए विकंसी है, और इसके एज लिमीट की बात कर लेते हैं, हम यहाँ पर तो 18-37 साल आपका इंस्पेक्टर के लिए है, टेक्स असिस्टेंट के लिए 18-27 सा और आपका इहाँ पर कॉलिफिकेशन की बात कर लेते हैं, तो बैचलर डिगरी आपने किया हुआ है, तो आप इस पोंट को असानी से भर सकते हैं, दोस्तो बैचलर डिगरी इन डेटा और डेटा इंट्री ओपरेटर के लिए दोस्तो आपको यहाँ पर कुछ टाइपिंग टेस्ट वगरा जो है वो देना पड़ेगा और MTS के लिए सिर्फ आपने 10th किया हुआ तो आप भर सकते हैं दोस्तों यहां पर और इसका date की बात कर लेते हैं दोस्तों तो 25 साल 25 तारिक तक जो है आपका submission होगा दोस्तों आनि की already start है और 25 अगस तक आप इस phone को भर सकते हैं यहां पर अलग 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 पोस्ट के लिए अलग अलग आपका यहां पर total number of seat दिया हुआ inspector income tax के लिए दोस्तों यहां पर आठ पोस्ट है assistant tax assistant के लिए आपका 83 पोस्ट है और आपका multitasking staff के लिए दोस्तों 64 पोस्ट है अगले वीडियो में अगले in विकेंसि के साथ दोस्तों जाहिन तो